हमा समले के एक साल बीच जाने के बाद युद्ध और भीशन होता जा रहा है इसराइल अपने दुश्मनों को चुन-चुन कर मार रहा है इसी कड़ी में अब इसराइल ने अपने अमेरिका से मिले फाइटर जेट F-35 को मैदान में उतार दिया है वही रान की मदद के लिए र पर पावर के युद्ध में आप रत्यक्षी रूप से शामिल हो जाने से तीसरे विश्य युद्ध की आहट सुनाई दे रही है यह रिपोर्ट देखिए इसराइल ने उतार दिया है अपना सबसे खतरनाक फाइटर जेट F-35 जो उसे अमेरिका से मिला है इसका मुकाबला करने के लिए दावा किया जा रहा है कि इरान को मिल गया है रूज का S-400 एर डिफेंस सिस्टम इसलिए फारस की खाड़ी के ऊपर कुछ अशुब होने वाला है इरान और इसराइल के बीच एक बड़े युद्ध का खतरा साफ नजर आ रहा है अगर युद्ध हुआ तो F-35 और S-400 इन दोनों की टकर जबरदस्थ होने वाली है इस युद्ध में सबसे नए हत्यारों के मुकाबले की 100% गारंटी है साथ में दो सूपर पावर अमेरिका और रूस के हत्यारों का ऐसा मुकाबला हो सकता है जो दुनिया ने यूकरेन की जंग में भी नहीं देखा इसमें कोई शक नहीं के ये युद्ध शुरू हुआ तो यूकरेन से भी ज्यादा खतरनाक वेपन सिस्टम इस्तेमाल होंगे क्योंकि अब रूस में खुलम खुला इरान का साथ देना शुरू कर दिया है लेकिन दूसरी तरफ बाइडन है और बाइडन की पूरी कोशिश है कि इसराइल के हत्यारों की धार कम नहो सवाल है कि इसराइल अब इरान से बदला कैसे लेगा इरान पर हमला करने के लिए उसके पास टारगेट तो हैं लेकिन उन पर वार करने के लिए इसराइल के पास सबसे बड़ा हत्यार F-35 ही है दूसरा हत्यार इसराइल की जेरिको मिसाइल है जो 11,000 किलो मिटर तक वार कर सकती है ऐसी मिसाइल को इसराइल ज्यादा पेलोड यानि विस्फोटक से लेस करके इरान पर बरसा सकता है इसराइल के ये दोना हत्यार उसके मजबूत विकल्प हैं लेकिन इन में से F-35 को इरान भेजना पड़ा जोखिम उठाना जैसा है क्योंकि एरान भी जानता है कि इसराइल के इस फाइटर जैट को रोकने के लिए उसके पास रूस वाली गारंटी है अमेरिका और पच्चिमी मीडिया बार बार इस तरफ इशारा कर रहा है कि एरान को S-400 Air Defense सिस्टम मिल चुका है या फिर रूस इसे बहुत एगफ़ा तरीक से इरान में आपरेट कर रहा है जिपोब बेन मा सुरत गरिफत अबतकाराती अलाँ वजूद दारे तवस्त वरकी अस किशवराई मन्तगए वरकी अस किशवराई फरामन्तगए सवाल है कि क्या F-35 जैसे कुफिया फाइटर को रूस का S-400 रोक सकता है कि ऐसा मुम्किन है और अगर ऐसा हुआ तो इसराईल को एरान पर जवावी हमला बहुत भरी परसकता है F-35 दुनिया का सबसे सीक्रेट और सबसे घातक फाइटर है जिसका मुकाबला शायद ही दुनिया का कोई और फाइटर आज की तारीक में कर पाएगा F-35 अमेरिका का स्टल्थ फाइटर जैट है जो रडार की पकड़ में नहीं आता यही इसकी सबसे बड़े खासियत है यह पाँच ही पीड़ी का फाइटर जैट है नहीं दुश्मन का विमान इससे देख पाता है नहीं उसके रडार इससे ट्रेक कर पाते ही F-35 की अधिक्तम रफ्तार करीब 2000 किलोमीटर पर ती घंटे है यह 9 टन बम लेकर उड़ सकता है अगर इसराइल ने इसे लॉंच किया तो इसके टारगेट पर इरान के सीक्रेट अड़े होंगे तेल के ठिकाने होंगे इरान की लीडर्शिप होगी इरान को भी पता है कि इसराइल का F-35 छुपकर हमला बोल सकता है यह इरान के ठिकानों के करीब पहुँचकर यह बिना ट्रेक वे हमला कर सकता है अब सवाल है कि इसके खिलाफ इरान क्या रणनी की अपनाएगा तो जवाब है S-400 जो दुनिया का सबसे सटीक एर डिफेंस सिस्टम माना जाता है जो स्टेल्थ विमानों को भी गिरा सकता है ऐसा रूस का दावा है अगस में इरान आये रूस की सुरक्षा परिशत के सचिव सरगई शोईगू से इरान ने यही डिमांड रखी थी इरान ने रूस से S-400 मांगा था और तभी से ये क्यास लगाई जा रहे हैं कि इरान को S-400 मिल चुका है इरान की मांग को लेकर शोईगू ने साफ कहा था कि हम हर शेत्र में इरान से सहयोग बढ़ाने के लिए तयार हैं अब समझ लीजिए कि S-400 को लेकर पुतिन ने क्या फैस ला लिया होगा इस तरह की भी रिपोर्ट आई हैं कि इरान में S-400 को अपरेट रूस के ही टेक्निशन और इंजिनियर कर रहे हैं क्योंकि इतनी जल्दी इरान की फोर्स इस सिस्टम को बेहतर तरीके से नहीं चला पाईगी S-400 दुनिया का शक्तिशाली एर डिफेंस सिस्टम माना जाता है इसकी रेंज 400 किलो मीटर से ज्यादा है ये स्टेल्थ विमान को आराम से ट्रेक कर सकता है ये क्रूज और कम दूरी की बलिस्टिक मिसाइल को भी गिरा सकता है इसे F-35 का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता है और यही इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा है इसराइल और इरान के बीच युद्ध रोजाना भीशन होता जा रहा है दोनों ही तरफ से एक दूसरे पर लगातार जवाबी हमले किये जा रहे हैं इरान ने अब अमेरिका को भी वार्निंग देनी शुरू कर दी है और इस बार अमेरिका इरान की धमकियों को हलके में नहीं ले सकता इसराइल पर जिस तरह से हमले इरान ने किये हैं उससे साफ है कि खाड़ी में अमेरिका के अड़े भी इरान की मिसाइल पावर से सुरक्षित नहीं रहेंगे करीब 39 F-35 विमान हैं लेकिन इरान के हमले में दावा किया जा रहा है कि कई विमान तबाह हो चुके हैं हाला कि इसराइल का कहना है कि उसे कोई नुकसान नहीं हुआ ऐसे में इसराइल अगर अपनी फुल एर पावर से इरान पर हमला करता है तो उसके सामने नई चुनाती होगी S-400 की इसलिए अगर युद्ध हुआ तो F-35 और S-400 इन दोनों की टकर सबरदस्थ होने वाली है ये ना सिर्फ इरान और इसराइल की टकर होगी बलकि दुनिया की दो बड़ी पावर अमेरीका और रूस के सबसे बहतरीन हत्यारों का भी मकाबला होगा ऐसी लड़ाई जो दुनिया ने यूकरेन की जंग महुए नहीं देखी है दुष्मन मिलत एरान, हमन दुष्मन मिलत फलस्टीन है, हमन दुष्मन मिलत लुबनान है, हमन दुष्मन मिलत अराग है, दुष्मन मिलत मिस्र है, दुष्मन मिलत सूरीय है, दुष्मन मिलत यमन है, दुष्मन यकी है। शीवहाई दुश्मन दर किशपराई मुक्तलिफ है इरान ने अब अमेरिका को भी वार्निंग देनी शुरू कर दी है और इस बार अमेरिका इरान की धंकियों को हलके में नहीं ले सकता इसराईल पर जिस तरह के हमले इरान ने किये हैं उससे साफ है कि खाड़ी में अमेरिका के अड़े भी इरान की मिसाइल पावर से सुरक्षित नहीं रहेंगे ये गारंटी अली खामनेई और उनके कमांडर बार बार दे रहे हैं इसलिए अगर अमेरिका इस युद्ध में शामिल हुआ तो समझ लीजिए के इलागे में उसका बचा खुचा रसोग भी फूरी तरह मिट्टी में मिल जाएगा F-35 एक ऐसा विमान है जिसके टकर में इरान के पास कोई फाइटर जेट नहीं है लेकिर उसके पास अगर रूस का S-400 एर डिफेंस सिस्टम है तो गेम एक तरफा नहीं रहेगा इरान की मिसाइल पावर इस वक्त अमेरिका और इसराइल दोनों पर भारी पड़ रही है एक तरफ इरान ने सौधी अरब से दोस्ती कर ली है तो दूसरी तरफ चीन और रूस के दखल ने इस इलाके में अमेरिका की धूमिका को कमजोर किया है इरान को लगता है कि अब खाड़ी देशों में अमेरिका के दिन पूरे हुए और अब उसे अपना सामान पेक करके वापस लोट जाना चाहिए खीक उसी तरहे जैसे वो इराक और अफगानिस्तान से बोरिया बिस्तर समेट कर भागा इरान के आत्मविश्वास की वजए उसके हत्यार भी है जो ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर इरान की धमक को मजबूत कर रहे हैं इरान के खत्रे को देखते हुए इसराइल पहले ही बड़ा खदम उठा चुका है इसराइल अब अमेरिका से 25 और F-35 जेट खरीद रहा है हाल ही में आए तीन नए जेट के बाद इसराइल का F-35 फाइटर का बेड़ा 39 विमानों का हो चुका है इसराइल चाहता है कि उसके पास 75 एफ-35 हों ताकि वो इरान का मुकाबला कर पाए अमेरिका का स्टेल्थ फाइटर F-35 एरान ही नहीं बलके रूस के रडार सिस्टम के लिए भी रहस से बना हुआ है अमेरिका और इसराइल दोनों जानते हैं कि एरान के पास इस फाइटर को रोकने की ताकत नहीं है और वो जब चाहे उस पर बहुत खामोशी से हमला कर सकता है इसराइल तो कई बार इरान पर हमले की तियारी भी कर चुका है ताकि इरान के परमाणु कारिकरम को खत्म किया जा सके दुनिया की एजुकेशन बताती है कि पश्चिम एश्या में अगर युद हुआ तो यहां लगी आग में पुरी दुनिया जलने लगेगी अमेरिका बार बार कहता आया है कि रूस और इरान ने अपने रिष्टों को बहुत शातिराना तरीके से ढख कर आगे बढ़ाया है युपरेन युद में पुतिन इतनी तबाही कभी नहीं मचा पाते अगर इरान ने रूस की मदद ड्रोन दे करना की होती इसलिए युपरेन में रूस के इरानी ड्रोन बहुत बड़ा मैसेज लगातार दे रहे हैं इससे साफ जाहिर है कि रूस और इरान के बीच रिष्टे बहुत ही सीक्रेट रहे है यही वज़ा है कि एरान और रूस के बीच संबंदों से अमेरिका बॉखलाया हुआ है एक तरह से अब पुतिन ने युद्वाला कंट्रोल इरान में शिफ्ट कर दिया है कि यही बीच जाहिए कि जाहिए करें लिए यग दिए है पह्चिम एश्या में इस वक्त युद्ध के हालाद बन चुके हैं। एरान पहले ही अपने हथ्यारों को युक्रेन में भी आजमा चुका है। और अब वो इसके साथ अमेरिका और इसराइल को भी चैलेंज कर रहा है। एरान और सौधी अरफ के समझोते या कहें के दोनों मे अमेरिका का और दूसरा इसराइल का ये बात खामने ही ने भी साफ कर दी है।